सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। तो आप में से बहुत सारे कैडेट्स हैं जो 2025 में आप सभी NCC B Certificate का Exam देने वाले हो। तो आप सभी को जो है मैं NCC B Certificate का ऑफिशियल सिलेबस और अलॉटमेंट ऑफ मार्क्स, यानी कि किस सब्जेक्ट से कितने नंबर के लिए क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और कौन-कौन से नए सब्जेक्ट इस बार 2025 में आपके Exam में देखने को मिलेंगे, वो सारा सिलेबस और उनके मार्क आप सभी के सामने आज डिस्कस करने वाला हूं। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा क्योंकि मैं एक मिनट में या दो मिनट के वीडियो में आपको ये सारा समझा नहीं पाऊंगा। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ओके, बट उससे पहले एक बात मैं आप सभी को बता दूं, आप में से बहुत सारे कैडेट्स हैं जिनको फ्री में नोट्स चाहिए, उनको Model Paper चाहिए, ये सारी चीजें आपको MISSION NCC के ऐप में मिल जाएगी। गूगल प्ले स्टोर पे जाइएगा और वहां से MISSION NCC ऐप को इंस्टॉल करिए और अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजिए। एप्लीकेशन का यूज करना बहुत सिंपल है। क्या करोगे, सबसे पहले ऐप को ओपन करना है, मेनू के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे देखिएगा एनसीसी एमसीक्यू आईएमपी पीडीएफ 2024 और एनसीसी आईएमपी एमसीक्यू क्विज, ये प्लस वाले जो आइकॉन है इसके प्लस के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने हर चैप्टर के नोट्स आपके सामने आ जाएंगे, हर चैप्टर के क्विज आपके सामने आ जाएंगे। अगर आपने इतना भी अच्छे तरीके से सॉल्व कर लिया तो भैया आपका अल्फा पक्का है, ये गारंटी के साथ मैं बोल सकता हूँ। ओके, और जिनको भी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होना है, जिनको भी टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होना है, सभी के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, जल्दी से जाइए हमारे साथ व्हाट्सएप में जुड़िए। ओके, और टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हो। चलो तो बच्चों अभी हम थोड़ा सा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं बी सर्टिफिकेट के सिलेबस को। अब बहुत सारे कैडेट के दिमाग में एक डाउट है कि सर इस बार का पेपर का पैटर्न क्या होगा। तो पेपर का पैटर्न होगा बच्चों एमसीक्यू, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। एक क्वेश्चन होगा, उसके चार ऑप्शंस आपको मिलेंगे, ठीक है, और आपको ओएमआर शीट दी जाएगी। उस ओएमआर शीट में जो है वो आपको क्या करना है, इस तरीके से गोला भरना है, सर्कल आपको करना है, उसके ऊपर गोला भरना पड़ेगा। ओके, तो अब बी सर्टिफिकेट का जो आपका पेपर होता है बच्चों, तो पहले तो याद रखो आपके एनसीसी के सिलेबस को, ठीक है, दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। आपके सिलेबस को एक को कहा गया है बच्चों कॉमन सब्जेक्ट, एक को क्या कहा गया है कॉमन सब्जेक्ट, और दूसरे को बोला जाता है बच्चों स्पेशल सब्जेक्ट। ये तो पहले आपको पता होना चाहिए, जब तक आपको यही पता नहीं है तो सिलेबस आपको समझ में नहीं आएगा। आपका जो एनसीसी का सिलेबस है उसको दो भागों में बांटा गया है, एक को बोला गया है कॉमन सब्जेक्ट और दूसरे को बोला गया है स्पेशल सब्जेक्ट। ओके, अब पहले हम बात करेंगे, ये तो आपको समझ में आया कॉमन और स्पेशल। अब बच्चों कॉमन सब्जेक्ट का जो आपका पेपर होता है, ठीक है, कॉमन सब्जेक्ट का जो पेपर होता है उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, जैसे कि उसे कहा गया है पार्ट वन, पार्ट टू और ये पार्ट थ्री। आप सभी कैडेट को part one, part two and part three थोड़ा सा ध्यान रखिए, आपका पूरा पेपर इसी के ऊपर बेस्ड है। Part one, part two and part three. तो इसे क्या कहा जाता है बच्चों? कॉमन सब्जेक्ट। ओके, क्या कहा जाता है इसे? कॉमन सब्जेक्ट मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो कॉमन सब्जेक्ट में आपका पार्ट वन होगा, पार्ट टू होगा, पार्ट थ्री होगा। तो पार्ट वन में सबसे पहले आता है बच्चों ड्रिल। तो ड्रिल से जो है आपके बी सर्टिफिकेट के रिटर्न के एग्जाम में जीरो नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे, मतलब ड्रिल से इस बार कोई क्वेश्चन नहीं आएगा रिटर्न में। अब बात करेंगे बच्चों प्रैक्टिकल के एग्जाम में। तो प्रैक्टिकल के एग्जाम में 80 नंबर के ऊपर आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम होगा ड्रिल का। तो ड्रिल, अगर आपकी ड्रिल अच्छी नहीं है तो ड्रिल आज से ही जो है वो अच्छी ड्रिल बना लीजिए, क्योंकि 80 नंबर के लिए जो है वो ड्रिल के ऊपर प्रैक्टिकल में आपको पूछे जाएंगे। और 80 में से पासिंग नंबर, यानी कि 80 में से आपको जो है वो 40 नंबर आपको लेना पड़ेगा पासिंग के लिए। प्रैक्टिकल के एग्जाम में 80 में से 40 नंबर लेना पड़ेगा। उसके बाद में बच्चों आता है आपका दूसरा पार्ट टू। पार्ट टू आता है वेपन ट्रेनिंग। तो वेपन ट्रेनिंग में जो है बी सर्टिफिकेट के एग्जाम में लिखित परीक्षा में यानी कि रिटर्न में 30 नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे और 30 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा। ओके, 30 नंबर का लिखित, 30 नंबर का प्रैक्टिकल, टोटल 60 नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे वेपन ट्रेनिंग से। और 60 में से आपको किसी भी हालत में 30 नंबर स्कोर करना पड़ेगा पासिंग के लिए, इस बात को याद रखें सभी। ओके, अब तीसरा जो आता है बच्चा पार्ट, वो है आपका मिसलेनियस। अब मिसलेनियस, अब मिसलेनियस का मतलब क्या होता है? मिसलेनियस का मतलब होता है बच्चा जिसमें सारी चीजें मिक्स्ड हो। मिसलेनियस का मतलब होता है मिक्स्ड, मिक्स्ड चीजें। अब मिसलेनियस में अलग टाइप के सब्जेक्ट आते हैं, तो जिसमें द एनसीसी, एनसीसी जनरल, ये एक सब्जेक्ट आता है, ठीक है। ये किसमें आएगा? ये सारे सब्जेक्ट मिसलेनियस में आएंगे, जितने भी आप यहाँ पे देख रहे हो ना बच्चा, ये सारे, तो ये सारे सब्जेक्ट किसमें आएंगे? ये सारे सब्जेक्ट आएंगे मिसलेनियस में, ठीक है। तो मिसलेनियस में सबसे पहला आता है एनसीसी जनरल, तो इसके ऊपर पांच नंबर के लिए, छह नंबर के लिए क्वेश्चंस आएंगे। ओके, याद रखना छह नंबर के लिए क्वेश्चंस आएंगे। आपका दूसरा है वो है आपका नेशनल इंटीग्रेशन एंड अवेयरनेस, तो इससे जो है वो 20 नंबर के लिए क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे बी सर्टिफिकेट के एग्जाम में। उसके बाद है आपका पर्सनालिटी डेवलपमेंट एंड लीडरशिप, तो पर्सनालिटी डेवलपमेंट से 60 नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे एंड लीडरशिप से जो है वो 18 नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे। ओके, पर्सनालिटी डेवलपमेंट 60 क्वेश्चन, लीडरशिप 18 क्वेश्चन। ओके, मतलब मार्क के लिए। अब एक बात मैं आपको फिर से एक बात बता देता हूं बच्चों, इसमें क्या होगा, एक क्वेश्चन दो मार्क का होगा, ये भी याद रखना है। एक क्वेश्चन टू मार्क्स, यानी कि एक क्वेश्चन होगा दो मार्क्स के लिए होगा। अब जैसे कि मान के चलो ये चौथा जो आपका है डिजास्टर मैनेजमेंट। ओके, तो डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए 18 नंबर के लिए आपके एग्जाम में जो है मार्क्स 18 मार्क्स का इस डिजास्टर मैनेजमेंट से क्वेश्चन आएंगे। तो अभी 18 मार्क्स है ये, अब इसके क्वेश्चंस कितने हो गए, तो 9 क्वेश्चन, यानी कि डिजास्टर मैनेजमेंट के ऊपर कितने क्वेश्चंस होंगे, 9 क्वेश्चन, और मार्क कितने होंगे तो 18, यानी कि एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, ये याद रखना। उसके बाद आएगा आपका सोशल सर्विस एंड Social awareness and community development services, तो इससे 32 मार्क के लिए क्वेश्चंस आएंगे। छह नंबर पे होगा आपका हेल्थ एंड हाइजीन, स्वास्थ्य एवं विज्ञान, इससे 26 नंबर के लिए क्वेश्चंस आएंगे। और आपका एडवेंचर एक्टिविटीज, तो एडवेंचर एक्टिविटीज से 16 नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे। और आठ नंबर पे आता है आपका ऑब्स्ट्राइकल ट्रेनिंग, जिसे आप बाधा प्रशिक्षण कहते हो, तो बाधा प्रशिक्षण से छह नंबर के लिए जो है क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछेंगे। अब इस बार जो है एक नया सब्जेक्ट ऐड हुआ है जिसका नाम है बॉर्डर एंड कोस्टल एरिया। तो बॉर्डर एंड कोस्टल एरिया से जो है वो आठ नंबर के लिए आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे। यानी कि इन सभी को क्या कहा जाता है बच्चों, इन सभी को कहा जाता है मिसलेनियस, यानी कि द एनसीसी से लेकर बॉर्डर एंड कोस्टल एरिया तक ये सारे सब्जेक्ट किस में आते हैं, तो मिसलेनियस। तो मिसलेनियस में टोटल क्वेश्चन कितने होंगे, अगर हम इन सभी की प्लस करते हैं, इन सभी को मिलाते हैं तो टोटल नंबर होगा बच्चों 210। तो मिसलेनियस में 210 नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे, तो 210 में से आपको किसी भी हालत में 105 नंबर पासिंग के लिए लेना पड़ेगा, इस बात को याद रखेंगे। ओके, तो सबसे हार्ड जो आपका सब्जेक्ट होता है बच्चों वो है मिसलेनियस, ठीक है। तो इसी में बहुत ज्यादा बच्चे जो है वो फेल हो जाते हैं मिसलेनियस में, तो याद रखना मिसलेनियस से 210 नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे और उसमें से आपको 105 नंबर किसी भी हालत में स्कोर करना पड़ेगा। तो अभी मैंने आपको एक पहले ही यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले बताया था कि आपका जो एनसीसी का पेपर है उसको दो सब्जेक्ट में डिवाइड किया गया है। एक होता है कॉमन सब्जेक्ट, तो कॉमन सब्जेक्ट में कितने पार्ट आएंगे बच्चों, तो कॉमन सब्जेक्ट में ये तीन पार्ट आएंगे, part one, part two, part three. Part one होता है ड्रिल, पार्ट टू होता है weapon training and part three होता है बच्चों मिसलेनियस। अब बात करेंगे पार्ट फोर यानी कि special subject. Okay, common subject हो गया, समझ में आ गया सभी को। अब अब बात करेंगे कॉमन सब्जेक्ट का जो आपका रिटर्न का एग्जाम होता है। कॉमन सब्जेक्ट में जो रिटर्न का एग्जाम होता है वो होता है 240 नंबर का और प्रैक्टिकल होता है 110 नंबर का। इतना समझ में आ जाना चाहिए आपको। ओके, फिर से एक बार बता रहा हूं, रिटर्न का एग्जाम 240 और प्रैक्टिकल होगा आपका 110 का। ओके, कॉमन सिलेबस से। अब बात करेंगे स्पेशलाइज्ड सिलेबस या इसे पार्ट फोर भी कहा जाता है। तो स्पेशलाइज्ड सिलेबस में जो है आ, सबसे पहला है आर्म फोर्सेस। तो आर्म फोर्सेस से जो है वो 20 नंबर के लिए क्वेश्चंस आएंगे। उसके बाद आता है बच्चों आपका मैप रीडिंग, मैप रीडिंग से जो है वो 24 नंबर के लिए क्वेश्चंस आएंगे। और तीसरा आता है आपका field craft and battle craft, तो इससे भी जो है field craft and battle craft से 24 नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे। अब अब आता है आपको एक बात पता होनी चाहिए, आपका मैप रीडिंग का प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है, ठीक है। मैप रीडिंग का लिखित भी होता है, उसी के साथ साथ प्रैक्टिकल का भी एग्जाम होता है। प्रैक्टिकल में 16 नंबर के लिए आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। प्रैक्टिकल का याद रखना 16 नंबर, 16 में से आपको 8 नंबर चाहिए पासिंग के लिए। ओके, मैप रीडिंग में।
एफसीबीसी, एफसीबीसी में भी जो है 16 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा, ठीक है। 16 में से आपको एफसीबीसी में भी जो है वो 6 नंबर चाहिए, 8 नंबर चाहिए होता है पासिंग के लिए। ओके, तो याद रखना मैप रीडिंग का भी प्रैक्टिकल होगा और आपका field craft and battle craft का भी जो है प्रैक्टिकल होने वाला है। उसके बाद तीसरा जो है आपका 4 नंबर का, okay, introduction to infantry weapons and equipment, तो इस चैप्टर से जो है वो 16 नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे। मिलिट्री हिस्ट्री, तो मिलिट्री हिस्ट्री से 20 नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे। एंड नेक्स्ट आता है आपका कम्युनिकेशन यानी कि संचार, तो कम्युनिकेशन से जो है वो 6 नंबर के लिए लिखित परीक्षा में क्वेश्चन आएंगे और प्रैक्टिकल में प्रैक्टिकल में 8 नंबर के लिए क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो प्रैक्टिकल में कितने नंबर के लिए क्वेश्चन आएंगे? 8 नंबर के लिए। तो बच्चा प्रैक्टिकल में आपको जो है कम्युनिकेशन में 8 में से किसी भी हालत में 4 नंबर आपको लेना पड़ेगा, तब जाके आप आपका एग्जाम पास कर सकते हो। ओके, तो यानी कि टोटल मिला के अगर हम बात करेंगे, ठीक है, टोटल मिलाकर के अगर हम बात करेंगे लिखित परीक्षा की, तो भैया आपका जो स्पेशलाइज्ड सिलेबस है वो 110 नंबर का होता है। याद रखना स्पेशलाइज्ड सिलेबस आपका 110 नंबर का होता है और स्पेशलाइज्ड सिलेबस का जो प्रैक्टिकल है वो 40 नंबर का होता है। इस बात को भी याद रखेंगे सभी कैडेट्स। ओके, तो अब टोटल, अब फाइनल अगर हम बात करेंगे, एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूं। ओके, आपको क्या याद रखना है बच्चों, अब यहाँ पे देखिएगा सभी ऊपर देखिए, तो भैया पहले हम तो हमने पहले कॉमन सब्जेक्ट, ठीक है, कॉमन सब्जेक्ट में आपका पूरा पेपर होगा कितने नंबर का, लिखित परीक्षा कितने की होगी, रिटर्न, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिटर्न, और इधर हम बात करेंगे प्रैक्टिकल। ओके, तो रिटर्न कॉमन सब्जेक्ट में 40 नंबर का आपका रिटर्न होता है, प्रैक्टिकल होता है बच्चा 110 नंबर का। उसी के साथ साथ अब बात करेंगे दूसरा आपका स्पेशल सब्जेक्ट, तो स्पेशल सब्जेक्ट में रिटर्न होता है 110 नंबर का और प्रैक्टिकल होता है बच्चा 40 नंबर का। यानी कि टोटल अगर हम बात करेंगे तो रिटर्न का जो आपका पेपर होता है वो होता है 350 नंबर का और प्रैक्टिकल का जो आपका पेपर होता है वो होता है 150 नंबर का। इस बात को याद रखेंगे। ओके, कॉमन सब्जेक्ट आपको मैंने बता दिया, कॉमन सब्जेक्ट में रिटर्न होगा आपका कितना 240 का, स्पेशलाइज्ड सिलेबस में कितना होगा 110 का, टोटल मिला के 350 का आपका रिटर्न होता है। और प्रैक्टिकल का कितने का होता है, तो प्रैक्टिकल का 150 का। टोटल अगर हम बात करेंगे बच्चा एग्रीगेट, तो एग्रीगेट आपका जो पेपर होता है NCC B Certificate का वो होता है 500 नंबर का। सभी बच्चे याद रखना 500 मार्क का आपका पूरा पेपर होता है। 500 में से रिटर्न कितने का होगा, फिर से एक बार बता देता हूं, रिटर्न होगा आपका 350 एंड प्रैक्टिकल होगा बच्चा आपका कितने का होता है प्रैक्टिकल, तो ये होता है 150 का। टोटल मिलाकर के बन जाते हैं 500 नंबर। ओके, अब बात करेंगे थोड़ा सा ग्रेडिंग के बारे में। तो 500 में से 500 में से जो भी बच्चा 350 के ऊपर नंबर लेकर आता है उसे ए ग्रेड दिया जाता है। 500 में से जो भी बच्चा 250 नंबर के ऊपर लेकर आता है उसे बी ग्रेड दिया जाता है और 500 में से जो भी कैडेट 165 के ऊपर नंबर लेकर आता है उसे सी ग्रेड दिया जाता है। ये भी आप चीजें समझ लीजिए। अब अब बात आती है इसमें आपका जो 2025 का जो पेपर होगा, तो 2025 के पेपर में टोटल क्वेश्चंस कितने रहेंगे बच्चों? तो टोटल क्वेश्चन रहेंगे, ये थोड़ा सा याद रखना सभी, ओके। तो टोटल क्वेश्चन रहेंगे 175 क्वेश्चन। मेरे सभी दोस्त याद रखेंगे, टोटल क्वेश्चन कितने रहेंगे? 175 क्वेश्चंस रहेंगे। 175 क्वेश्चंस के लिए सॉल्व करने के लिए तीन घंटे का समय होगा। टाइमिंग कितना होगा? तीन घंटे में आपको 175 क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे। पेपर का पैटर्न होगा बच्चों एमसीक्यू, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इस तरीके से आप सभी को एक ओएमआर शीट दी जाएगी, जैसे आप देख रहे हो ना यहाँ पे, ये मिशन एनसी की ओएमआर शीट है, ओके। तो इस तरीके से ओएमआर शीट दी जाएगी, उसमें 175 क्वेश्चन होंगे और वहां पे आपको उसका सर्कल को भरना पड़ेगा, गोला भरना पड़ेगा। टाइमिंग तीन घंटा, ओके। यहाँ पे मैंने आपको ग्रेडिंग भी बता दिया है। और एक क्वेश्चन कितने नंबर का होगा? दो मार्क्स का। कितने का होगा? एक क्वेश्चन होगा दो मार्क्स का। तो I hope कि आपको ये सारी चीजें अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। अगर आप चाहते हो कि आपके बी सर्टिफिकेट के एग्जाम में आप ए ग्रेड लेना चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो, ये जो हमारी मिशन एनसीसी की बुक है जो आपको Amazon पे मिल जाएगी, Flipkart पे भी मिल जाएगी, या तो जो हमारा मिशन एनसीसी स्टोर का ऐप है उस एप्लीकेशन में भी आपको ये बुक मिल जाएगी। तो अपने लिए आज ही बुक को ऑर्डर करें और अपनी तैयारी आज से ही शुरू कर दीजिए, ओके। और जो भी बच्चे हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, फ्री में आप पढ़ाई करना चाहते हो तो एप्लीकेशन आपके लिए बिल्कुल फ्री है। तो गूगल प्ले स्टोर से ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल करो, एप्लीकेशन में भी आपको सारी चीजें बिल्कुल फ्री में मिल जाएगी। तो फ्री में पढ़ना चाहते हो तो फ्री में भी आप पढ़ सकते हो, ओके। और यहाँ पे मैंने हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी बना रखा है, टेलीग्राम ग्रुप भी बना रखा है, तो आप इसमें भी जुड़ सकते हो, ओके। तो कोई डाउट हो आपका तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। अगर आपको आज का वीडियो थोड़ा बहुत इंफॉर्मेटिव लगा है या अगर आप दिमाग से होशियार बंदे हो तो डेफिनेटली आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, ओके। अगर दिमाग से फिर तो नहीं समझ में आया होगा, है ना, ऐसे भी होता है कभी कभी। चलो, तो कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। और हमारा कोर्स लॉन्च होने वाला है, जो जिसको भी पेड पीडीएफ चाहिए तो पेड पीडीएफ वाला कोर्स हमारा जो है एक दिसंबर को लॉन्च होने वाला है, इस बात को याद रखना सभी बच्चे, ओके। तो जिनको भी पेड पीडीएफ लेना है एक दिसंबर 2024 को पेड पीडीएफ का हमारा कोर्स जो है वो लॉन्च होगा। वो कोर्स आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो, ओके, जिसमें आपको पेड पीडीएफ्स मिलेंगे, इस बात को याद रखना, ओके। तो बाकी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लो। चलो, तो तब तक के लिए मुझे इजाजत दो, वीडियो को लाइक करो। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय एवरीवन।